नमो नमः छात्रों, aas vidyalaya से एक बार फिर से मैं निधि श्रीवास्तव Sanskrit की इस कक्षा में aas vidyalaya के कक्षा दसवीं के छात्रों का स्वागत करती हूँ। छात्रों, आज का इस अध्याय में हमारा जो टॉपिक है वो बहुत ही अच्छा टॉपिक है। छात्रों, प्राणेभ्यो अपि प्रिय सुहृद, अर्थात प्राणेभ्यो अपि यानी प्राणों से भी, संधि हो रही है प्राणेभ्या प्लस अपि यानी प्राणों से भी, प्रिय यानी प्रिय, सुहृद यानी मित्र होता है। यानी आपका अगर अच्छा दोस्त है, पक्का दोस्त है, तो वो प्राणों से भी बढ़कर होता है। तो अपने प्रिय मित्र का कभी भी किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए उसकी बातों को। उसी के बारे में यहाँ पर आपको इस अध्याय में चर्चा की गई है। छात्रों, ये भी बताएं आपको दोस्ती के नाम पे तो मालूम होगा कृष्ण और सुदामा की दोस्ती। कितने गरीब थे सुदामा बेचारे, परंतु कृष्ण के सामने कभी हाथ नहीं फैलाया। पत्नी के बार बार कहने पे जब वो कृष्ण के घर गए तो सुदामा को लेने कृष्ण नंगे पांव अपने द्वार से द्वार अपने द्वार, अपने राज दरबार से दौड़कर लेने के लिए आए थे और खूब अच्छे से उन्हें गले लगाया था। तो छात्रों, प्रिय मित्र के बारे में ही इस अध्याय में चर्चा की जा रही है। तो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है महाकवि विशाख दत्त के द्वारा, उसको जानने के लिए आइए हम लोग देखते हैं क्लास टेंथ Sanskrit एकादशा पाठा प्राणेभ्यो अपि प्रिय सुहृद, यानी प्राणों से भी बढ़कर मित्र होता है। छात्रों, प्रस्तुत पाठ में पाठ परिचय, Hindi भाषा में अर्थ, संधि विच्छेद और प्रश्नोत्तर पर हमने प्रकाश डाला है। तो छात्रों आइए देखिए पाठ परिचय। प्रस्तुत नाट्यांश, ये नाटक है छात्रों। प्रस्तुत नाट्यांश महाकवि विशाख दत्त के द्वारा रचित मुद्रा राक्षसम नामक नाटक से लिया गया है और इस नाटक के भी प्रथम अंक से उद्धृत किया गया है। तो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है छात्रों कि ये जो नाटक है ये महाकवि विशाख दत्त द्वारा रचित, यानी उन्होंने रचा हुआ है और वो महाकवि हैं, उनके द्वारा रचित मुद्रा राक्षस नामक नाटक के पहले अंक से लिया गया है।
नंद वंश का विनाश करने के बाद उसके हितैषियों की खोज खोज कर पकड़वाने के क्रम में चाणक्य अमात्य राक्षस एवं उसके जो कुटुंबियों थे यानी परिवार के लोग थे, वो जानकी की जानकारी प्राप्त करने के लिए चंदन दास से वार्तालाप करता है, किंतु चाणक्य को अमात्य राक्षस के विषय में कोई सुराग न देता हुआ चंदन दास अपनी मित्रता पर दृढ़ रहता है, यानी पक्का रहता है। तो छात्रों, मुद्रा राक्षस नामक इस नाटक के प्रथम अंक में यह बताया गया है कि जो चाणक्य थे वो नंद वंश का पूरा विनाश कर रहे थे और विनाश करने के लिए उसके जो भी हितैषी थे उनको खोज खोज कर पकड़वा रहे थे और पकड़वाने के क्रम में अमात्य राक्षस के विषय में वो चंदन दास से पूछते हैं और चंदन दास अमात्य राक्षस के विषय में कोई भी जानकारी नहीं देता है, क्योंकि वह अमात्य राक्षस का बहुत पक्का मित्र मित्र था, इसलिए वो अपनी मित्रता पर पक्का रहता है। उसके मैत्री भाव से प्रसन्न होता हुआ भी चाणक्य जब उसे राजदंड का भय दिखाता है, तब भी चंदन दास राजदंड भोगने के लिए भी सहर्ष प्रस्तुत हो जाता है। देखिए छात्रों, वो क्या करता है कि वो अपने दोस्त के बारे में कोई भी जानकारी नहीं देता है, तभी भी चाणक्य उसे दंड देता है, सजा देने के लिए भय दिखाता है, डर दिखाता है, तो भी वो उस सजा को भी भोगने के लिए अपने मित्र के लिए तैयार हो जाता है। इस प्रकार अपने सुहृद के लिए प्राणों का उत्सर्ग करने के लिए तत्पर चंदन दास अपनी सुहृद निष्ठा का एक ज्वलंत उदाहरण प्रस्तुत करता है। यानी अपने मित्र के लिए प्राणों को देने वाला तत्पर, प्राणों के लिए को देकर न्यौछावर करने के लिए तैयार चंदन दास अपनी मित्रता के लिए निष्ठा का एक जीता जागता उदाहरण प्रस्तुत करता है। तो इसी के विषय में यहाँ पर चर्चा की गई इस अध्याय में नाटक के माध्यम से। तो आइए हम लोग देखते हैं इस नाटक को। यहाँ पर यह जो नाट्यांश है वो चाणक्य से लेकर वाणिज्य तक प्रस्तुत है। तो देखिए छात्रों, चाणक्य यानी चाणक्य बोल रहे हैं, वत्स यानी बेटा, मणिकार श्रेष्ठिनम चंदन दास मिदानीम द्रष्टुम इच्छामि। यानी चाणक्य ने किसी को बोला कि बेटा, वत्स यानी बेटा, मणिकार श्रेष्ठिनम यानी मणि को, मणिकार यानी मणियों के श्रेष्ठ व्यापारी, मणिकार श्रेष्ठिनम यानी मणियों का जो व्यापारी है, बेचने वाला है, चंदन दास उसका नाम है। चंदन दास मिदानीम तो यहाँ संधि हो रही है चंदन दासम प्लस इदानीम, यानी चंदन दास को इस समय, इदानीम यानी इस समय। द्रष्टुम इच्छामि, संधि हो रही है द्रष्टुम प्लस इच्छामि, यानी देखना चाहता हूँ। तो चाणक्य ने अपने शिष्य को क्या कहा कि बेटा मैं मणियों के व्यापारी चंदन दास को इस समय देखना चाहता हूँ। तो शिष्य क्या कहता है, तथेति, तथेति यानी जैसी आज्ञा हो, तथेति में संधि हो रही है तथा प्लस इति यानी वैसा ही हो। निष्क्रम में चंदन दासेन सह प्रविश्य, निष्क्रम में यानी निकल जाता है और चंदन दासेन सह प्रविश्य यानी चंदन दास के साथ प्रवेश करता है। इतः इतः श्रेष्ठीन उभौ परिक्रांतः, इधर इता इता यानी इधर इधर, श्रेष्ठी यानी श्रेष्ठ, उभौ यानी दोनों, परिक्रांता यानी घूमते हैं। तो शिष्य क्या बोलता है उनको, चा-, चाणक्य को, तथेति यानी वैसा ही हो, और निकल जाता है। निकलकर चंदन दास के साथ वापस प्रवेश करता है और उसको बोलता है इधर उधर, इता इता यानी इधर इधर, श्रेष्ठी यानी व्यापारी, दोनों घूमते हैं। अब शिष्य बोल रहा है उपसृत यानी पास जाकर, उपाध्याय अयम श्रेष्ठी चंदन दासा। तो शिष्य ने क्या बोला, पास जाकर, उपसृत यानी पास जाकर, आचार्य, क्योंकि चाणक्य थे, आचार्य थे, बहुत बड़े गुरु थे, तो उपाध्याय यानी आचार्य, अयम श्रेष्ठी चंदन दासा यानी यह श्रेष्ठी चंदन दास है। श्रेष्ठी को सेठ भी कह सकते हो और आप व्यापारी भी कह सकते हो। तो पास जाकर आचार्य को बोलता है यह श्रेष्ठी चंदन दास है। चंदन दासा जयतवार्या, अब चंदन दास वो चाणक्य राजा है तो उसके दरबार में गया है तो इसलिए उसको जयतवार्या कह रहा है। जयतवार्या में संधि हो रही है जयतु प्लस आर्या यानी आर्य की जय हो। फिर चंदन दास कह रहा है, अरे चंदन दास ने जय आर्य की जय किया। अब चाणक्य कहता है श्रेष्ठीन स्वागतम ते अपि प्रचीयन्ते संव्यवहाराणाम वृद्धि लाभः, यानी श्रेष्ठीन यानी व्यापारी, स्वागतम ते यानी तुम्हारा स्वागत है, अपि प्रचीयन्ते संव्यवहाराणाम वृद्धि लाभः, अपि यानी भी या क्या, प्रचीयन्ते यानी ठीक से है, संव्यवहाराणाम वृद्धि लाभ यानी तुम्हारा जो व्यापार है वो वृद्धि और लाभ को हो रहा है, दोनों सब कुछ ठीक से है, उस व्यापारी को बोलता है। यानी उसको चाणक्य बोलता है कि श्रेष्ठी तुम्हारा स्वागत है, क्या व्यापार की लाभ और वृद्धि हो रही है, यानी आपका व्यापार अच्छे से चल रहा है। तब चंदन दास कह रहा है आत्मगतम यानी मन में सोचना, अत्यादर, अत्यादरा यानी दुश्मन के सामने, दुश्मन के साथ इतना अच्छा व्यवहार। अत्यादरा में संधि हो रही है अति प्लस आदरा, शंकनीय यानी शंका प्रतन उत्पन्न करता है, प्रकाशम यानी प्रकट करके जोर से बोलकर, अथ किम और क्या, आर्य से प्रसादेन अखंडिता में वाणिज्य यानी आर्य के प्रसाद में यानी आर्य के प्रसाद से या आर्य के आशीर्वाद से मेरा वाणिज्य अखंडित है, यानी व्यापार जो अखंडित है। तो आत्मगता यानी मन में पहले बोल रहा है, अत्यादरा शंकनीय, अत्यादरा यानी अत्यधिक आदर जो दिया, दिया जा रहा है राजा के द्वारा, वो शंका के लिए यानी डाउट है। प्रकाशम, कभी कभी कोई अपना भी वो करता है, तारीफ करता है तो अपने को भी डाउट होता है, उसी तरह से प्रकाशम प्रकट करके कहता है और क्या, प्रसादेन आर्य से प्रसादेन अखंडिता में वाणिज्य यानी फिर क्या प्रकट होकर फिर क्या आर्य की कृपा से मेरा जो व्यापार है वो बाधा रहित, अखंडिता यानी बाधा रहित है। तो छात्रों इस यह गद्यांश यहाँ पर समाप्त होता है। इस गद्यांश पर कुछ प्रश्न है, उसको ध्यान से देख लीजिए। ये प्रश्न तीन प्रकार से, एक पदेन उत्तर, पूर्ण वाक्यन और निर्देशानुसार। तो एक पदेन उत्तर देखिए, चाणक्य कम द्रष्टुम इच्छामि यानी चाणक्य किसको देखना चाहता था? चंदन दास। तो चंदन दास को देखना चाहता था। <clears throat> नाउ नेक्स्ट नेक्स्ट शिष्य केन सा प्रविशति यानी शिष्य किसके साथ प्रवेश हुआ, प्रवेश किया? चंदन दास के साथ। तो चंदन दासीन। नाउ पूर्ण वाक्यन आंसर देखिए, पूर्ण वाक्यन उत्तर, कस्य प्रसादेन अखंडिता में वाणिज्य यानी किसके प्रसाद से अखंडिता था उसका व्यापार? तो आर्य से प्रसादेन अखंडिता में वाणिज्य यानी आर्य के प्रसाद से अखंडिता में वाणिज्य। ठीक है। नाउ नेक्स्ट वन है छात्रों, निर्देशानुसार उचितम उत्तरत लिखत यानी निर्देश के अनुसार उचित उत्तर दीजिए। तो पहला देखिए, अखंडिता इति पदस्य कि विशेष पदम किम यानी अखंडिता इस पद का यहाँ गद्यांश में कौन सा विशेष पद है? तो क्या है? वाणिज्य, क्योंकि वाणिज्य के लिए ही अखंडिता शब्द प्रयोग किया गया है। तो वाणिज्य यानी व्यापार। तो आंसर हुआ वाणिज्य इति पदे विशेष पदम अस्ति। नाउ सेकंड क्वेश्चन है, प्रविश्य इति पदस्य विलोम पदम किम यानी प्रविश्य यानी प्रवेश करके इस पद का विलोम यानी एंटोनिम्स वर्ड क्या प्रयोग किया गया है? तो निष्क्रम यानी निकल कर बाहर जाकर, इति विलोम पदम अस्ति। तो छात्रों इसी प्रश्न के साथ यह गद्यांश यहाँ पर समाप्त होता है।
आज के इस गद्यांश में आपने पढ़ा कि प्राणों से भी बढ़कर मित्र होता है और अपने मित्र के लिए हमें अपने प्राणों को भी देने में कोई कठिनाई नहीं होनी चाहिए, परंतु उसके राज को हमेशा राज ही रखना चाहिए। यहाँ पर भी एक चंदन दास नाम का व्यापारी है जो कि किसी का मित्र है, किसका? अमात्य राक्षस का। जब उससे राजा चाणक्य या उपाध्याय आचार्य चाणक्य उससे अपने मित्र के बारे में पूछते हैं तो वो कुछ भी नहीं बताता है। तो पहले तो उसको बुलाते हैं महल में और उससे कहते हैं कि तुम्हारा व्यापार तो अच्छे से चल रहा है। तो वो कहता है जरूर कुछ डाउट है, जरूर कुछ शंका है, इतना आदर मुझे दिया जा रहा है। तो वो भी कहता है कि आपकी कृपा से मेरा व्यापार बाधा रहित चल रहा है। तो छात्रों, इसी के साथ यह गद्यांश यहाँ पर समाप्त होता है। आज के इस गद्यांश में अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप aas vidyalaya के ऐप को लाइक करके क्वेरी में जाकर अपना डाउट पूछ सकते हैं। मैं आपका जवाब जल्द से जल्द दूंगी। तब तक के लिए धन्यवाद छात्रों, नमो नमः।